ये cotton TSHIRT पर sublimation है साथियों, आप देख सकते हैं क्वालिटी ए वन है। ये cotton TSHIRT पर sublimation है, लेटर लिखे हुए हैं, ये आप देख सकते हैं sublimation है, प्योर कॉटन है। तो ये प्रोसेस मैं आपको इस पूरी वीडियो में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दिखाता हूँ आपको पूरा प्रोसेस। तो welcome back to channel दोस्तों, मैं चमन कुमार आपका फिर से स्वागत करता हूँ हमारे YouTube channel SGA sublimation में। हम लोग बात कर रहे हैं साथियों, हमारे पास Sublimation Fabric vinyl है जो कि ये है, ठीक है साथियों। तो ये Sublimation Fabric vinyl हम लोग बात कर चुके हैं, मैं फिर भी आपको बता देता हूँ। ये एक तरह का निट फैब्रिक होता है साथियों। निट फैब्रिक एक काफ़ी पतला फैब्रिक होता है जो कि T-Shirt पर जब आप इसे पेस्ट करते हैं तो कई कई कस्टमर्स का सवाल है कि ये फील तो नहीं होता है। जैसा कि ये फैब्रिक है, इसकी भी थोड़ी सी थिकनेस होती है तो आपको फील तो होगा, मगर काफ़ी सॉफ्ट फील होता है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट फील होता है, तो जिससे आपको वो फीलिंग नहीं आती है जैसा प्लास्टिक वगैरह में या फिर अदर PVC विनाइल्स में जो फील आती है, इसमें काफ़ी सॉफ्ट फील होता है। तो ये होता है Sublimation Fabric vinyl. इसके ऊपर sublimation होता है और उसको हम T-Shirt में पेस्ट कर देते हैं, सिंपल प्रोसेस है। तो आज हम लोग बात कर रहे हैं, हमारे ऐसे कस्टमर्स हैं जो कि नेम लिखने के लिए काफ़ी क्वेश्चंस करते हैं। तो देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, एक हमने ये काटा हुआ वैष्णो देवी, इसमें क्या है, इसमें हमने विनाइल यूज़ की है, नॉर्मल विनाइल, जिसको हमने Cutting Plotter से कटिंग किया है और उसके बाद हमने ये रेडी कर दिया है। ये कोई भी T-Shirt पे प्रिंट होने के लिए रेडी है। अब बात आती है कि आपका प्लॉटर नहीं है तो आप किस तरीके से इसको यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम लोग यूज़ करते हैं Sublimation Fabric vinyl को किस तरीके से यूज़ करना। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, हमने एक आ, कटिंग किया है, आप देख सकते हैं ये हमारा है विनाइल कटिंग और ये है Sublimation Fabric vinyl. तो विनाइल कटिंग और Sublimation Fabric vinyl में आप फर्क देख सकते हैं। इसमें राउंड से भी कटा हुआ है, कॉर्नर अंदर से भी कटा हुआ है, सब चीज कटा हुआ है, मगर इसमें हमने बॉर्डर बनाया है। बॉर्डर को हमने इतना इतना बाहर निकाला ताकि वो इजीली सीजर वगैरह से कट हो जाए। मैं आपको कटिंग करके दिखाता हूँ किस तरीके से हम लोग इसको बनाते हैं। तो अभी मैं आपको पूरा प्रोसेस दिखाता हूँ किस तरीके से हम इसे बनाएंगे, पेस्ट करेंगे और इसको प्रिंट करेंगे। उसके लिए साथियों एक आपको सॉफ्टवेयर की रिक्वायरमेंट पड़ेगी जिसका नाम है कोरल ड्रॉ। कोरल ड्रॉ की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, उसमें आपको किस तरीके से अपने वर्ड को अरेंज करना है, किस तरीके से कमांड देनी है, वो मैं आपको बता देता हूँ। उसके बाद आप उस काम को ईजिली कर सकते हैं।
तो साथ ही ये है हमारा कोरल ड्रॉ। इसमें आपको क्या करना है, कोई भी फॉन्ट लिखना है, कोई भी कुछ भी आपको लिखना है एक्स वाई जेड, आपको कंटूर टूल पे जाना है। ये कंटूर टूल है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे पकड़ के इसको ड्रैग करेंगे। जब आपका टूल आज लिखा आएगा, इसके 0.0 करके आपको करना है और इसको आपको फिर ये बड़ा करना है, ठीक है, इस तरीके से।
अब ये हमारा हो जाएगा इस तरीके से। अब आप इसको मैनुअली ईजिली आराम से कटिंग कर सकते हैं। अब आपको ऊपर वाला कलर चेंज करना है तो यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं, अंदर वाला कलर करना है तो यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। तो अब आपको क्या करना है, अब हमें क्या करना है, हम लोग अंदर का कलर बाहर का ब्लैक रखेंगे, अंदर का वाइट है, कुछ भी रख सकते हैं। इसके हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग अगर हमें और भी कलर निकालने हैं तो हम लोग इस तरीके से कॉपी करेंगे और इसको कंट्रोल के कर देंगे, अलग-अलग भी कर सकते हैं।
देखिए
तो ये अलग हो जाएगा अंदर का और बाहर का अलग हो जाएगा। तो इसको हम लोग रेड भी कर सकते हैं, इसको हम लोग वाइट भी कर सकते हैं, कुछ भी आप कितने भी कलर्स आप निकाल सकते हैं, कोई भी कलर आप कर सकते हैं, जो आपकी मर्जी है आप उस तरीके से प्रिंट कर सकते हैं, ठीक है। और इसको हम लोग कमांड दे देंगे प्रिंट की। तो इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से हम लोग इसे वर्क करेंगे।
तो साथियों ये हमारा हमारा ये है हमारा Sublimation Fabric vinyl, ये हमने प्रिंट निकाल लिया है। इसको हम आपको मैनुअली करके दिखाएंगे किस तरीके से करना है, ठीक है। तो वही सेम प्रोसेस, इसको Heat Press Machine पे लगाएंगे, पेपर साइड ऊपर रखेंगे और इसको करेंगे 60 सेकेंड्स के लिए प्रेस। तो साढ़े तीन, तीन सौ तीस, तीन सौ तीस, साठ सेकेंड के लिए हम लोग इसको प्रेस कर रहे हैं। इसको हम लोग उठाएंगे, अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो हमारा प्रिंट है वो हमारा फैब्रिक पर, Sublimation Fabric vinyl पर आ चुका है इस तरीके से। अब आपको सिर्फ ये मैनुअली कटिंग करना है। मैनुअली कटिंग करके आपको दिखाता हूँ किस तरीके से कटिंग करना होगा। जैसे कोई भी आप कटिंग कर लेंगे और सी ये देखिए आपका कटिंग हो चुका है, कोई दिक्कत नहीं हुई। ज़्यादा से ज़्यादा दो मिनट मुझे लगे, आप और अच्छे तरीके से कटिंग कर सकते हैं अगर आप टाइम लगाएंगे। अब आपको जिस जस्ट एक, एक मिनट का काम करना है। और साथियों मैंने एक ये भी कटिंग किया है इसी तरीके से डिज़ाइन, तो इस तरीके के डिज़ाइंस भी आप खुद ही कटिंग कर सकते हैं। तो मैं ये दिखा देता हूँ किस तरीके से हम इसे प्रिंट करेंगे। तो इस तरीके से आप इसको भी प्रिंट कर सकते हैं। मात्र 10 सेकंड्स के लिए आपको हीट करना है।
ये आपका हो चुका है T-Shirt print, आप देखिए। तो जैसा कि साथियों आपने देखा हमने प्रिंट किया, आपको प्रिंट कमांड करके दिखाया, तो मैं आपको दिखाता हूँ हमारा रिजल्ट आया इस तरीके से आया है। जब आपने प्लॉटर यूज़ किया है तो आपका व्हाइट वाला जो पार्ट है वो आया है। जब आपने प्लॉटर यूज़ नहीं किया है, सब कुछ मैनुअली किया है, तो आप क्वालिटी भी देख सकते हैं इसमें और आप फिनिशिंग भी देख सकते हैं। कोई फिनिशिंग में कमी नहीं है, कोई क्वालिटी में कमी नहीं है। लेटर्स आपके बिल्कुल क्लियर नज़र आ रहे हैं। आप दूर से भी देखेंगे तो आपको जैसा वैष्णो देवी ऊपर वाला नज़र आ रहा है वैसे ही थर्ड फोर्थ फिफ्थ आपको सेकंड थर्ड फोर्थ भी नज़र आएंगे। इसी तरीके से हमने मल्टी कलर में, जैसा कि कई लोग कहते हैं D T F D T F D T F, तो आप इस तरीके से भी काम कर सकते हैं। ये हमने sublimation Fabric vinyl से ही किया है और मैनुअली कटिंग किया है सीजर से, और उसके बाद हमने इसको पेस्ट कर दिया है T-Shirt पर। तो इस तरीके से भी आप अपने काम को बढ़ा सकते हैं, आप अपने कोई डिज़ाइंस बना सकते हैं, ऑनलाइन सेल कर सकते हैं, या अगर आपके पास कोई भी T-Shirt पर नेम लिखवाने या कोई भी डिज़ाइन करवाने आता है तो भी आप इस तरीके से कर सकते हैं। नेम लिखवाने आता है तो इस तरीके से आप अपने काम को बढ़ा सकते हैं। तो ये था आज की वीडियो में। और साथियों आपने अगर हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ इंटरेस्टिंग इस तरह की वीडियो लाते रहेंगे। और बाकी आपको Sublimation Fabric vinyl हमारे यहाँ पर पूरा मिल जाएगा। ये रोल फॉर्म में अवेलेबल है, 18 इंच की इसकी हाइट होती है, कई बार ये 20 इंच में भी आता है, मगर अभी हमारे पास 18 इंच में अवेलेबल है। तो ये आपका ईजिली कटिंग हो जाता है Cameo 4 से भी, अगर आप स्काई कट से भी कटिंग करना चाहते हैं ईजिली कटिंग हो जाता है। मगर इन दोनों के अलावा हम लोग किसी भी प्लॉटर से रिकमेंड नहीं करते हैं, क्योंकि ये दोनों प्लॉटर हमारे टेस्टेड हैं, इनसे हमने आराम से टेस्ट किया हुआ है। तो ये था आज की वीडियो में। बाकी साथियों सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, और मिलते हैं आपको किसी दूसरी वीडियो में। जब तक आप अपना ख्याल रखिए। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।